Hello everybody, welcome back to my channel. मैं एकता, आपका मेरे चैनल Ekata creations में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस short jacket का ट्यूटोरियल, जिसको कि मैंने एक old jeans से बनाया है। तो इसके लिए मैंने ये एक old jeans ली है, जिसके ये दोनों लेग्स पार्ट को मैंने एक के ऊपर एक करके रख लिया है और इस पर मैं थर्टीन इंच की मार्किंग करूँगी बॉटम से और इसको कट करके मैं अलग कर लूँगी। इस पार्ट से मैं स्लीव्स बनाऊंगी jacket की, तो उसके ऊपर मैं स्लीव्स की मार्किंग करूंगी। तो सबसे पहले मैं इस पार्ट को कट करके अलग कर लूँगी। अब ये देखिए, मैंने यहाँ पर ऊपर से 3.5 इंच पे इस पे मार्क किया है और सेंटर से यहाँ 7.5 इंच पे मार्क करना है और इसके बाद इसे टॉप पार्ट से इस तरह से तिरछा मिला लेना है और इसके बाद इस पर एक कर्व मार्क कर लेना है इस तरह से। अब इस पर जो फ्रंट का कर्व है वो भी मैं मार्क कर लूँगी और नीचे का जो आर्म का गोलाई होता है वो भी मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ और कुछ मार्जिन्स भी मार्क कर रही हूँ। तो इस तरह से हम इसको मिला लेंगे। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो स्लीव्स है उसके सेंटर वाले पार्ट पर सिलाई आएगी, तो उसको आप सेंटर पे ही रखना है इस सिलाई को। और इसके बाद इस जो भी हमने मार्किंग की है उसको हम कट कर लेंगे इस तरह से। तो एक एक करके मैं इसको कट कर रही हूँ क्योंकि jeans का कपड़ा बहुत मोटा होता है। अब इसके बाद मैं इसको साइड से भी इस तरह से कट कर लूँगी और ओपन कर लूँगी। अब ये जो एक्स्ट्रा है मार्जिन के बाद वाला कपड़ा, इसको भी मैं कट करके अलग कर लूँगी। और यहाँ पर ये जो फ्रंट के लिए हमको कर्व कट करना होता है उसे भी मैंने कट कर लिया है और ये नीचे की सिलाई मैंने खोल दी है, जिससे कि मुझे इस पर फ्रिल्स लगाने में इजी रहे। और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इस पर इसको मैं कट करके अलग कर लूँगी। अब जो jeans का बचा हुआ पार्ट है उसके ऊपर मैं jacket के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग करूँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फ्रंट पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे लेंथ ली है सिक्सटीन इंचेस, क्योंकि बनने के बाद ये फिफ्टीन इंचेस का रेडी होगा। और शोल्डर मैंने यहाँ पे लिया है सेवन पॉइंट फाइव इंचेस और आर्म होल का जो डेप्थ मैंने लिया है वो सेवन पॉइंट फाइव इंचेस रखा है। आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसके बाद क्योंकि ये jacket है और इसको आप किसी ना किसी फैब्रिक के ऊपर वेयर करेंगे, चाहे वो कुर्ती हो चाहे गाउन हो, तो इसकी जो आर्म होल की गुलाई है वो आप ज़्यादा ही रखिएगा। और इसके बाद यहाँ पे नेक के लिए मैं थ्री इंच पर सेंटर से मार्क कर रही हूँ और डेप्थ भी मैं यहाँ पे थ्री इंच पे मार्क कर रही हूँ और इस पर मैं राउंड नेक बनाऊँगी। और यहाँ फ्रंट के जो आर्म होल की गुलाई है उसके लिए मैं मार्किंग कर रही हूँ। तो वन इंच मैंने अंदर की तरफ मार्क किया है, उसके बाद मैं ये गोलाई मार्क कर लूँगी।
और यहाँ पे मैं वेस्ट की मार्किंग कर रही हूँ जो कि 8.5 इंचेस है। और यहाँ पर मैं चेस्ट की मार्किंग कर रही हूँ जो कि 9.5 इंचेस है। और इन दोनों को मैं मिला लूँगी और यहाँ पे मार्जिन्स भी मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लूँगी। और ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा शोल्डर डाउन हाफ़ इंच का ड्रॉ किया है, शोल्डर डाउन कट। और ये मैंने जो नेक बनाया है वो राउंड नेक बना लिया है, तो इसको मैं कट कर लूँगी। बट यहाँ पे जो आर्म होल है वो मैं बैक का आर्म होल ही पहले कट करूँगी, क्योंकि इसको रखकर मैं बैक पार्ट भी कट कर लूँगी। तो इसलिए मैं इसको अब साइड से ओपन कर लेती हूँ और इसको अब Jeans के बचे हुए पार्ट पे, दूसरे पार्ट पे मैं इस तरह से रख लूँगी और इस पर बैक वाला जो पार्ट है उसको मैं कट कर लूँगी। बट यहाँ पे जो नेक का पार्ट है वो मैं वन इंच डेप्थ का रखूँगी और इस तरह से मैं इसको कट कर लूँगी बैक वाले पार्ट को। ये देखिए, नेक को मैंने सिर्फ वन इंच डेप्थ का रखा है और इसको मैं साइड से भी कट कर लूँगी। तो इस तरह से ये बैक का पार्ट कट के रेडी हो गया है। अब यहाँ जो फ्रंट वाला पार्ट था उस पे से मैं ये फ्रंट का आर्म होल कट कर लूँगी और इसको बीच में से ओपन कर लूँगी। और ओपन करके इसकी जो ये बीच वाला पार्ट है उसको मैं फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा लूँगी और इसको मैं हेम कर लूँगी। अब ये देखिए, ये बैक का पार्ट और उसके ऊपर ये फ्रंट के पार्ट ये कट के रेडी हो गए हैं। अब मैं ये बचा हुआ जो Jeans का पार्ट है उस पर ये देखिए, उसमें से मैंने पॉकेट कट करके अलग कर लिया है। और इसके बाद मैं यहाँ पे 4.5 इंच की स्ट्रिप्स की मार्किंग कर रही हूँ, जिसको कि मैं स्लीव्स के नीचे फ्रिल बनाने के लिए यूज़ करूँगी। तो इस तरह से मैं यहाँ पे 4.5 इंच पर ये स्ट्रिप्स मार्क कर लूँगी और इसे कट करके अलग कर लूँगी। अब इसके बाद जो ये बीच में सिलाई है इसको भी मैं कट करके अलग कर लूँगी। और ये देखिए, इस तरह से ये हमारे पास दो स्ट्रिप्स कट के रेडी हो गई हैं, जिसकी की चौड़ाई 4.5 इंचेस है। अब इसको मैं ये Jeans के जो स्लीव्स है उसके बॉटम पार्ट पर इस तरह से फ्रिल देते हुए अटैच करूँगी। वन वन इंच की यहाँ पे फ्रिल्स लगाऊँगी मैं इसमें और इस तरह से मैं इसको स्टिच कर लूँगी और नीचे वाले पार्ट को भी मैं हैम कर लूँगी और इस तरह से मैं स्लीव्स बनाकर रेडी कर लूँगी। अब ये देखिए, ये बैक का पार्ट और ये फ्रंट का पार्ट है और ये फ्रंट के पार्ट पे भी मैंने बीच वाले पार्ट को सिलाई करके हैम कर लिया है। ये देखिए, अब मैं इसके दोनों शोल्डर्स को स्टिच करके अटैच कर लूँगी और इसके बाद इस पर स्लीव्स भी अटैच कर लूँगी।
तो ये देखिए, ये मैंने स्लीव्स भी अटैच कर ली है इसमें। अब मैं यहाँ पर साइड की जो फिटिंग की स्टिच है वो लगा लूँगी। अब मैं कुछ और पट्टियाँ वन इंच की कट करके अलग कर लूँगी, जिससे कि मैं jacket के नेक की पाइपिंग करूँगी। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ओरेब पट्टी बनाकर रेडी कर ली है और इसको मैं jacket के नेक पर इस तरह से स्टिच करूँगी और इसको पलट कर इसके ऊपर स्टिच लगा लूँगी। और मैं इसके बॉटम पार्ट को भी इस तरह से डबल फोल्ड करके हैम कर लूँगी। और इसके ऊपर अब हम लेस लगाएंगे। देखिए इस तरह से हम ये वाइट कलर की जो लेस है वो इस पर यूज़ करेंगे। तो इसके पूरे बॉटम पार्ट पे ये लेस लगाएंगे और इसका जो मिडल वाला पार्ट है उस पर भी हम ये लेस लगाएंगे। तो हम इस पे एक साइड से लेस लगाते हुए आएंगे। ये देखिए नीचे से हम स्टार्ट करेंगे इस पे लेस लगाने के लिए बॉटम पार्ट से, फिर हम इसके बीच वाले मिडल वाले पार्ट पे लगाएंगे और फिर नेक पे लगाएंगे। इस तरह से हम लेस लगाएंगे और इसके स्लीव्स पर भी हम ये लेस लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसके ऊपर ये लेस लगा ली है, स्टिच कर ली है दोनों साइड स्टिच देते हुए, और ये हमारा jacket बनकर रेडी हो गया है फ्रेंड्स।
आप इसमें ऊपर वाले पार्ट पर एक हुक और एक नीचे में एक हुक अटैच कर सकते हैं, जिससे कि आप इसको ईज़िली वेयर कर सकें।
आशा करती हूँ कि आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। तो thank you friends for watching.